दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर प्रदीप प्रसन्न। आप भी प्रसन्न होंगे ऐसी आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। तो आइए आज कुछ नया सीखते हैं नए टॉपिक के साथ।
विद्यार्थियों, आज की वीडियो हम बना रहे हैं हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर भक्तिकाल। भक्तिकाल के प्रश्नोत्तर हम पूर्व में बना चुके हैं, लेकिन ये वीडियो कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों को कवर करेगी। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। यदि आप हमारी अन्य वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जा कर के वीडियो देख सकते हैं। आप देख रहे हैं hindi ki bindi चैनल। पहला प्रश्न है, यानी कि अगला प्रश्न है, भक्ति काल की सभी प्रमुख काव्य धाराओं का परिचय दीजिए। उत्तर है, भक्ति काल में हिंदी कविता दो धाराओं में प्रवाहित हुई, निर्गुण भक्ति धारा और सगुण भक्ति धारा। निर्गुणवादियों में भी जिन्होंने ज्ञान को अपनाया वे ज्ञान मार्गी और जिन्होंने प्रेम को अपनाया वे प्रेम मार्गी कहलाए। सगुणवादी जिन कवियों ने भगवान के दुष्ट दलनकारी लोक रक्षक रूप को सामने रखा वे राम भक्ति शाखा से संबद्ध माने गए, और जिन्होंने भगवान के लोक रंजक रूप को सामने रखा वे कृष्ण भक्ति शाखा के कवि कहलाए। अगला प्रश्न है, भक्ति काल के विभिन्न धाराओं के नाम बताइए या निर्गुण भक्ति की दो शाखाओं के नाम लिखिए। तो उत्तर है, भक्ति काल में दो काव्य, दो प्रकार की काव्य रचना हुई, निर्गुण मार्गीय तथा सगुण मार्गीय। निर्गुण काव्य की दो धाराएं हैं, ज्ञानाश्रयी काव्य धारा तथा प्रेमाश्रयी काव्य धारा। सगुण काव्य की भी दो धाराएं हैं, कृष्ण भक्ति काव्य धारा और राम भक्ति काव्य धारा। अगला प्रश्न है, संत काव्य का अर्थ स्पष्ट कीजिए, इस धारा के प्रमुख कवि का नाम भी लिखिए। उत्तर है, संत काव्य से आश्रय निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा से है। ये भक्त निर्गुण निराकार की उपासना करते हैं और ज्ञान को उसकी प्राप्ति का साधन मानते हैं। इस धारा के प्रमुख कवि हैं कबीर, रैदास, नानक, दादू, मलूकदास आदि। अगला प्रश्न है, भक्ति काल की निर्गुण तथा सगुण भक्ति धारा का परिचय दीजिए या भक्ति काल की एक प्रमुख काव्य धारा का परिचय लिखिए। उत्तर है, जिस धारा में भगवान के निर्गुण निराकार रूप की आराधना पर बल दिया गया, वह निर्गुण धारा कहलाई और जिसमें सगुण साकार रूप की आराधना पर बल दिया गया, वह सगुण धारा कहलाई। निर्गुणवादियों में जिन्होंने भगवत प्राप्ति के साधन रूप में ज्ञान को अपनाया, वे ज्ञान मार्गी और जिन्होंने प्रेम को अपनाया, वे प्रेम मार्गी कहला, कहलाए। ज्ञान मार्गी शाखा के सबसे प्रमुख कवि कबीर और प्रेम मार्गी सूफी शाखा के प्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी हुए। प्रश्न नंबर चौंतीस है, भक्ति काल की प्रमुख विशेषताओं, प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। या ज्ञान आश्रयी भक्ति शाखा की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए या भक्ति काल की किन्हीं दो प्रमुख विशेषताओं के नाम लिखिए। उत्तर है, सदगुरु का महत्व सर्वाधिक सत्संग पर भी बल, निर्गुण की उपासना एवं अवतारवाद का खंडन, भगवान के नाम स्मरण तथा भजन पर बल, धर्म के क्षेत्र में रूढ़िवाद, बाह्याचार एवं आडंबर का विरोध तथा सामाजिक क्षेत्र में विषमता, ऊंच नीच एवं छुआछूत का खंडन। आंतरिक शुद्धि एवं प्रेम साधना पर बल, ईश्वर की एकता पर बल अर्थात राम रहीम अभिन्न है। प्रश्न नंबर पैंतीस है, ज्ञानाश्रयी शाखा के किसी एक कवि द्वारा रचित दो ग्रंथों के नाम लिखिए। तो उत्तर है कवि कबीर रचित ग्रंथ बीजक और साखी। प्रश्न नंबर छत्तीस है, प्रेमाश्रयी भक्ति शाखा की प्रमुख प्रवृत्तियाँ विशेषताएँ लिखिए या निर्गुण पंथ की प्रेमाश्रयी शाखा की प्रमुख विशेषताएँ लिखिए या निर्गुण भक्ति की प्रेमाश्रयी शाखा का संक्षिप्त में परिचय दीजिए। उत्तर है, मुसलमान होकर भी हिंदू प्रेम गाथाओं का वर्णन जिनमें हिंदू संस्कृति का चित्रण मिलता है, सूफी सिद्धांतों का निरूपण, रहस्यवाद की चरम अभिव्यक्ति, लौकिक वर्णनों के माध्यम से अलौकिकता की व्यंजना, मसनवी शैली का प्रयोग, पूर्वी अवधि भाषा तथा दोहा चौपाई छंदों का प्रयोग। प्रश्न नंबर पैंतीस सैंतीस है, प्रेमाश्रय शाखा की किन्हीं दो रचनाओं के नाम लिखिए। विद्यार्थियों, ये प्रश्न आपके लिए यदि आप नेट jrf की तैयारी कर रहे हैं या पीएचडी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। साथ ही साथ यदि आप अनेक प्रतियोगी परीक्षाएँ दे रहे हैं, खासतौर से किसी भी पीएससी वाली, तो आपके लिए बहुत अनिवार्य है, बहुत ज़रूरी है। तो इन्हें गंभीरता से देखें, पढ़ें और आपके लिए लाभदायक है। तो प्रेमाश्रय शाखा की दो रचनाओं के नाम हैं पद्मावत तथा मृगावती। प्रश्न नंबर अड़तीस है, कृष्ण काव्यधारा की प्रमुख विशेषताएँ बताइए।
उत्तर है श्रीमद् भागवत का आधार लेकर कृष्णलीला गान और सख्य वात्सल्य माधुर्य भाव की उपासना एवं लोक पक्ष की उपेक्षा और काव्य में श्रृंगार एवं वात्सल्य रसों की प्रधानता। मूल आधार कृष्ण के बाल और किशोर रूप का लीला वर्णन। ब्रज भाषा में मुक्तक काव्य शैली की प्रधानता, जिसमें अद्भुत संगीतात्मकता का गुण विद्यमान है। प्रश्न नंबर उनतालीस है, कृष्ण भक्ति काव्य में वर्णित प्रमुख रसों का नामोल्लेख करते हुए उस रचना का नाम भी बताइए जिसमें उन सभी रसों का सर्वश्रेष्ठ चित्रण हुआ है। उत्तर है, कृष्ण भक्ति काव्य में श्रृंगार रस का संगोपांग एवं वात्सल्य और भक्ति रसों का प्रयोग प्रमुखता से हुआ है। सूरदास के सूर सागर में इन सभी रसों का सर्वश्रेष्ठ चित्रण है। प्रश्न नंबर चालीस है, कृष्ण काव्य धारा के दो प्रमुख कवियों के नाम बताइए या अष्टछाप के किन्हीं दो कवियों का नाम लिखिए या वल्लभाचार्य के किन्हीं दो शिष्यों के नाम लिखिए। उत्तर है, अष्टछाप के कवि ही कृष्ण काव्य धारा के प्रमुख कवि रहे हैं। महाप्रभु वल्लभाचार्य जी के चार शिष्य एवं अपने चार शिष्यों को मिलाकर महाप्रभु के सुपुत्र गोसाई विठ्ठलनाथ जी ने अष्टछाप की स्थापना की, जिसके आठ कवि थे। सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, कृष्णदास, छीत स्वामी, गोविंद दास, चतुर्भुजदास, नंददास। इनके अतिरिक्त अन्य प्रमुख कवि हैं मीरा, रसखान, हित हरिवंश और नरोत्तम दास। प्रश्न नंबर इकतालीस है, राम काव्य धारा की प्रमुख विशेषताएँ बताइए। उत्तर है, लोक संग्रह यानी कि लोकहित की भावना के कारण मर्यादा की प्रबल भावना, राम का परब्रह्मत्व, दास्य भाव की उपासना, समन्वय की विराट चेष्टा, स्वांतः सुखाय काव्य रचना, अवधि और ब्रज दोनों भाषाओं, प्रबंध और मुक्तक दोनों काव्य शैलियों एवं विविध छंदों का प्रयोग। रामाश्रयी शाखा के दो प्रमुख कवियों का नाम दीजिए या राम को नायक मानकर रचना करने वाले दो कवियों के नाम लिखिए। तो उत्तर है गोस्वामी तुलसीदास और आचार्य केशवदास रामाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि हैं। इन दोनों ने राम को नायक मानकर अपने काव्यों की रचना की है। प्रश्न नंबर तैंतालीस है, भक्तिकालीन काव्य को किन्हीं हिंदी कविता का स्वर्णयुग क्यों कहा जाता है, स्पष्ट कीजिए। उत्तर है, भावों की उदात्तता, महती प्रेरकता, अनुभूति प्रवणता, लोकहित का मुखरित स्वर, भारतीय संस्कृति का मूर्तिमान रूप, समन्वय की विराट चेष्टा था, कला पक्ष की समृद्धि इस काल की ऐसी विशेषताएँ हैं जो किसी अन्य काल के काव्य में इतनी उच्च कोटि की नहीं मिलती। इसीलिए भक्ति काल को हिंदी काव्य का स्वर्ण युग कहा जाता है।
प्रश्न नंबर चौवालीस है, निम्नलिखित वाक्यों में से भक्ति काल की दो सही प्रवृत्तियों को लिखिए। श्रृंगार रस की प्रधानता, स्वांतः सुखाई की भावना, राज प्रशस्ति की अभिव्यक्ति, भाव पक्ष एवं कला पक्ष का समन्वय। उत्तर है ख और घ, स्वांतः सुखाई की भावना था, भाव पक्ष एवं कला पक्ष का समन्वय। पैंतालीसवां प्रश्न है, भक्ति काव्य की दो प्रमुख शाखाओं के नाम लिखिए। तो उत्तर है निर्गुण भक्ति शाखा और सगुण भक्ति शाखा। अगला प्रश्न है, भक्ति काल के चार प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है कबीरदास, मलिक मोहम्मद जायसी, सूरदास और तुलसीदास। अगला प्रश्न है, भक्तिकालीन विभिन्न काव्य धाराओं में किस धारा का काव्य सर्वश्रेष्ठ है और उसका सर्वश्रेष्ठ कवि कौन है? सर्वश्रेष्ठ काव्यधारा रामश्री काव्यधारा है और सर्वश्रेष्ठ कवि गोस्वामी तुलसीदास है। हालांकि ये कोई पैमाना नहीं है, लेकिन फिर भी रामाश्री काव्यधारा का सर्वश्रेष्ठ कवि कहा जा सकता है, लेकिन प्रेमाश्रयी काव्यधारा की बात अलग है। भक्तिकाल की चार प्रमुख काव्य कृतियों के नाम लिखिए। बीजक, पद्मावत, सूरसागर तथा श्री रामचरितमानस। प्रश्न नंबर उनचास है, तुलसीदास एवं कबीरदास किस भक्ति धारा के कवि हैं? उत्तर है तुलसीदास भक्ति काल की सगुण भक्ति धारा की राम भक्ति शाखा के कवि हैं तथा कबीरदास भक्ति काल की निर्गुण भक्ति धारा के ज्ञान मार्गी शाखा के कवि हैं। प्रश्न है पचासवां, निर्गुण काव्य धारा की कोई एक प्रमुख विशेषता बताइए और उसके प्रमुख कवि का नाम उल्लेख कीजिए। या निर्गुण भक्ति काव्य धारा के दो कवियों के नाम बताइए। उत्तर है निर्गुण काव्य में परम ब्रह्म के निराकार स्वरूप की उपासना हुई तथा ज्ञान एवं प्रेम तत्व की प्रधानता रही। कबीर एवं मलिक मोहम्मद जायसी इस काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं। प्रश्न नंबर इक्यावनवा है, संत काव्यधारा के चार प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है कबीरदास, रैदास, दादू तथा नानक। प्रश्न नंबर बावन है, प्रेम मार्गी निर्गुण सूफी काव्यधारा के प्रमुख कवि का नाम तथा उनकी प्रमुख रचनाओं का नाम उल्लेख कीजिए। उत्तर है कवि मलिक मोहम्मद जायसी, रचना पद्मावत महाकाव्य। अगला प्रश्न है, सूफी काव्य धारा की कुछ प्रमुख कृतियों के नाम लिखिए या सूफी काव्य के दो कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है पद्मावत, मृगावती, कुतुबन, मधुमालती, मंझन, चित्रावली, उस्मान आदि। अगला प्रश्न है, महिका सेसी की कोहे रही को रही कहने वाले कवि का नाम क्या है? उत्तर है प्रश्न में उल्लेखित पंक्ति कहने वाले कवि का नाम मलिक मोहम्मद जायसी है। अगला प्रश्न है, सगुण कृष्ण भक्त शाखा के चार प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है सूरदास, मीरा, रसखान, कुंभनदास, गोविंदास, नरोत्तम दास एवं परमानंद दास।
अगला प्रश्न है, कृष्ण, कृष्णाश्रयी शाखा के दो प्रमुख कवियों के नाम तथा उनकी एक एक कृति का नाम उल्लेख कीजिए। या महाकवि सूरदास की दो रचनाओं के नाम लिखिए या कृष्ण को नायक मानकर रचना करने वाले दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है सूरदास, सूरसागर व साहित्य लहरी तथा मीराबाई, नरसी जी का मायरा। प्रश्न नंबर सत्तावन है, निम्नलिखित में से कौन सी दो रचनाएँ भक्तिकाल की नहीं हैं? उत्तर है सूरसागर, बिहारी सतसई बीजक या आँसू। उत्तर बिहारी सतसई रीतिकाल और आँसू छायावाद भक्तिकाल की रचनाएँ नहीं है, बाकी दो हैं। प्रश्न नंबर अट्ठावन है, राम काव्यधारा के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है तुलसीदास राम काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि हैं। अन्य प्रमुख कवि हैं केशवदास, नाभादास एवं सेनापति। अगला प्रश्न है, राम काव्यधारा की रचना किन भाषाओं में हुई है? उत्तर है, राम काव्यधारा की रचना प्रमुख रूप से अवधी तथा ब्रज भाषा में हुई है। प्रश्न साठ, ब्रज भाषा तथा अवधी भाषा के मध्यकालीन एक एक प्रसिद्ध काव्य महाकाव्य का नाम लिखिए। उत्तर ब्रजभाषा सूरसागर तथा अवधी भाषा श्री रामचरितमानस। प्रश्न नंबर इकसठ है, रामाश्रयी एवं कृष्णाश्रयी शाखा के एक एक प्रमुख काव्य का नाम लिखिए। उत्तर रामाश्रयी शाखा का प्रमुख महाकाव्य श्री रामचरितमानस तथा कृष्णाश्रयी शाखा का प्रमुख महाकाव्य सूरसागर है। अगला प्रश्न है, सगुण भक्ति काव्यधारा के दो प्रमुख कवियों के नाम लिखिए। उत्तर है, सगुण भक्ति काव्यधारा के दो प्रमुख कवियों के नाम हैं सूरदास कृष्णाश्रयी काव्यधारा तथा गोस्वामी तुलसीदास रामाश्रयी काव्यधारा। राम भक्ति शाखा के किसी एक कवि था उसके द्वारा रचित ग्रंथों के नाम लिखिए। या सगुण भक्ति धारा की रामाश्रयी शाखा के किसी एक कवि द्वारा रचित दो ग्रंथों के नाम लिखिए। या गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित दो ग्रंथों के नाम लिखिए। या गीतावली और दोहावली भक्ति काल के किस कवि की रचनाएँ हैं? उत्तर है तुलसीदास जी के चार ग्रंथों के नाम हैं श्री रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली, दोहावली, बैरवई रामायण आदि। अगला प्रश्न है भक्ति काल की प्रेमाश्रयी शाखा के एक कवि और उनकी एक रचना का नाम लिखिए। या निर्गुण भक्ति शाखा की दो प्रमुख रचनाओं का उल्लेख कीजिए। या मलिक मोहम्मद जायसी प्रणीत दो ग्रंथों के नाम लिखिए।
उत्तर है कवि मलिक मोहम्मद जायसी और उनकी रचनाओं का नाम है पद्मावत और अखरावट। भक्ति काल की तीन सामान्य प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। जीव की नश्वरता का समान रूप से वर्णन है। प्रभु के नाम स्मरण था गुरु की महत्ता का वर्णन सभी कवियों ने किया है। कवियों के नामोल्लेख की प्रवृत्ति रही है। हिंदी साहित्य के विकास में भक्तिकाल के योगदान का उल्लेख कीजिए। उत्तर है, भक्ति कवियों ने हृदय सागर का मंथन कर मनोरम भावों का नवनीत प्रदान किया है। भाव, भाषा और शैली की समृद्धि के कारण ही भक्तिकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग कहा जाता है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास के रचना काल का युग बताते हुए उनके द्वारा विरचित दो प्रसिद्ध काव्य कृतियों के नाम लिखिए, जिनमें एक अवधि था दूसरी ब्रज भाषा की हो। या तुलसीदास किस काल के कवि हैं, उनकी एक प्रमुख रचना का नाम लिखिए। उत्तर है, तुलसीदास का रचनाकाल पूर्व मध्यकाल यानी कि भक्ति काल में पड़ता है। इनकी कृतियाँ श्री रामचरितमानस अवधि भाषा तथा विनय पत्रिका ब्रज भाषा है। प्रश्न नंबर अड़सठ है, अवधि भाषा में लिखे गए दो प्रमुख महाकाव्यों और उनकी रचना, उनके रचनाकारों का नाम लिखिए। उत्तर है, अवधि भाषा में लिखे गए दो प्रमुख महाकाव्यों के नाम है पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी तथा श्री रामचरितमानस गोस्वामी तुलसीदास। प्रश्न नंबर उनहत्तरवा है, द्वैतवाद के प्रवर्तक का नाम लिखिए। तो उत्तर है, द्वैतवाद के प्रवर्तक श्री मध्वाचार्य हैं। तो विद्यार्थियों, यहाँ पर वीडियो संपन्न होती है। ये लगभग तीस चालीस प्रश्न हमने भक्ति काल के रखे और इनका उत्तर बताने का प्रयास किया। इन प्रश्नों को आप पढ़ लें, समझ लें, अच्छे से देख लें। कम से कम दो या तीन बार इस वीडियो को देखें ताकि आप बेहतर तरीके से समझ पाएँ। रटिए किसी को मत, लेकिन पढ़िएगा, समझिएगा, आप समझ जाएंगे। और आपकी किसी भी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षा जिसके अंदर की हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न आते हैं उसके लिए बहुत उपयोगी है। ख़ास तौर से जैसा कि हमने पूर्व में बताया, RPSC है, किसी भी प्रदेश की पीएससी हो उसकी हिंदी लेक्चर की आप तैयारी कर रहे हैं, स्कूल या कॉलेज लेक्चर हिंदी व्याख्याता की तैयारी आप कर रहे हैं, नेट jrf पीएचडी एंट्रेंस की आप तैयारी कर रहे हैं, तो इन सब के लिए आपके बहुत उपयोगी है वीडियो। तो वीडियो ही समाप्त होती है। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और hindi ki bindi चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी दबा लें। आपको इसी प्रकार की हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण, हिंदी भाषा की वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती हैं। और भी वीडियो आपको मिले ताकि नोटिफिकेशन वगैरह सूचना समय पर मिल जाए। यदि आपके मन में कोई सवाल हो, कोई जिज्ञासा हो, कोई प्रश्न हो इस वीडियो को लेकर के या किसी अन्य टॉपिक को लेकर के, तो आप कमेंट्स के माध्यम से हमें बताइए, हम उसका समाधान करने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।